हेलो दोस्तों, मेरा नाम है आनंद और आप देख रहे हैं the commerce tutor. आज के इस वीडियो में हम class 12 business studies chapter 11 marketing management के लेक्चर 3 में MARKETING MANAGEMENT PHILOSOPHIES जो हैं इसको डिस्कस करेंगे। तो MARKETING MANAGEMENT के कुछ फिलोसॉफीज़ हैं, वो क्या हैं वो हम चलिए देखते हैं। सबसे पहला फिलोसॉफी जो है वो है प्रोडक्शन कॉन्सेप्ट। ठीक है, तो कुछ कंपनीज ऐसा मानती हैं कि प्रोडक्ट्स को बेचना तब बहुत आसान हो जाता है जब प्रोडक्ट्स इनएक्सपेंसिव हों और ईजिली अवेलेबल हों, यानी कि प्रोडक्ट्स सस्ते हों और ईजिली अवेलेबल हों। अब प्रोडक्ट को सस्ता और ईजिली अवेलेबल बनाने के लिए क्या करना पड़ता है, लार्ज स्केल में प्रोडक्शन करना पड़ता है। ठीक है, तो लार्ज स्केल में कंपनीज प्रोड्यूस करती हैं और सोचती हैं कि लार्ज स्केल में प्रोड्यूस करेंगे तो प्रोडक्शन की कॉस्ट जो है वो कम आएगी और बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में प्रोड्यूस होने के कारण मार्केट में प्रोडक्ट भी हमेशा अवेलेबल रहेगा, उसकी कोई शॉर्टेज नहीं होगी। तो लोगों को सस्ती और हमेशा अवेलेबल चीज़ें जो हैं वो ज़्यादा पसंद आती हैं, वो ज़्यादा बिकती हैं, ऐसा इन कंपनीज़ का मानना है, वो इस फिलोसॉफी को मानते हैं। तो इस फिलोसॉफी को, इस कॉन्सेप्ट को ही प्रोडक्शन कॉन्सेप्ट कहते हैं। यहाँ पर जो मेन फोकस होता है वो ये होता है कि लार्ज स्केल प्रोडक्शन करना है, कॉस्ट को कम करना है, तो प्रोडक्ट को हम सस्ता बना पाएंगे और मार्केट में इजीली अवेलेबल होगा, उसके कारण वो बिकेगा भी ज़्यादा। तो चाइना से जो प्रोडक्ट्स आती हैं हमारे यहाँ इंडिया में, वो जनरली इसी कॉन्सेप्ट को यूज़ करके मैन्युफैक्चर करते हैं। चाइना की कंपनीज जो हैं large scale production, large scale production करने के कारण इनका कॉस्ट इतना कम आ जाता है कि ये दूसरे देशों में बन रहे प्रोडक्ट से भी ज़्यादा सस्ते पड़ते हैं इंपोर्ट कराने के बाद भी। ठीक है, तो चाइना में जो है ये प्रोडक्शन कॉन्सेप्ट यूज़ होता है। ओके, अब अगली जो MARKETING MANAGEMENT की फिलोसॉफी है वो है प्रोडक्ट कॉन्सेप्ट। अब नाम से ही पता चल रहा है प्रोडक्ट कॉन्सेप्ट जो है उसमें मेन फोकस रहता है प्रोडक्ट के ऊपर। तो यहाँ पर जो सेलर होता है या जो फर्म्स एंगेज्ड हैं वो ये कोशिश करते हैं कि हम हमेशा प्रोडक्ट जो बना रहे हैं उसको हाई क्वालिटी का और एडेड फीचर्स के साथ मार्केट में लॉन्च करें, ताकि लोग जो हैं उसकी क्वालिटी के बल पर उसको खरीदें। ठीक है, तो सुपीरियर क्वालिटी के प्रोडक्ट्स जो होते हैं वो लोग खरीदना चाहते हैं, ऐसा इन फर्म्स का मानना होता है। लेकिन इन कंपनीज को ये चीज़ भी दिमाग में रखनी चाहिए कि एक कस्टमर सुपीरियर क्वालिटी का प्रोडक्ट तभी खरीदेगा जब उस प्रोडक्ट की मार्केट में डिमांड होगी या उस, उस, उस कस्टमर को उस प्रोडक्ट की ज़रूरत होगी। ठीक है, सिर्फ क्वालिटी अच्छी दे देने से ही प्रोडक्ट बिक जाएगा ऐसा ज़रूरी नहीं है, कस्टमर को उस प्रोडक्ट की ज़रूरत भी होनी चाहिए। ठीक है, अब देखो यहाँ पर एक छोटा सा एग्जांपल दिया है कि firm dealing with a very high quality hair dye but customer will demand it only if they have grey hair. तो एक फर्म है वो बहुत हाई क्वालिटी का हेयर डाई बना रहा है, ठीक है, जिसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है, बालों को कोई तकलीफ नहीं देगा वो, लेकिन कस्टमर तभी खरीदेगा उसको जब उसके बाल सफ़ेद हो रहे हों। ओके, तो यहाँ पर मेन फोकस जो होता है वो good quality product with added features पे होता है। अब अगला कॉन्सेप्ट जो है मार्केटिंग फिलोसॉफी में वो है सेलिंग कॉन्सेप्ट। तो सेलिंग कॉन्सेप्ट जनरली हम लोग डिस्कस कर ही चुके हैं।
सेलिंग कॉन्सेप्ट जो मार्केटिंग वर्सेस सेलिंग में हमने डिस्कस किया था वो ही है, ठीक है। यहाँ पर सेलर जो है वो बिलीव करता है कि हम जो भी प्रोडक्ट प्रोड्यूस करेंगे वो कस्टमर को किसी तरह बहला फुसलाकर बेच सकते हैं और उससे पैसे जो है हम ले सकते हैं। तो इसके लिए सेलर को क्या करना पड़ता है, कुछ aggressive selling and promotional efforts करना पड़ता है। तो यहाँ पर सेलिंग कॉन्सेप्ट में कोई भी मार्केट की रिसर्च नहीं होती है कि कस्टमर को कैसा प्रोडक्ट चाहिए नहीं चाहिए। वहाँ पर वो लोग क्या करते हैं कि कस्टमर का जो है प्रेफरेंस न जानकर खुद जो भी प्रोडक्ट वो बनाते हैं वो कस्टमर को पुश करते हैं, सेल करते हैं, ठीक है। कस्टमर को सेल करने की कोशिश करते हैं हैवी एडवर्टाइजिंग और heavy sales promotional efforts use करके, ठीक है। Selling concept can be summed up in the statement selling what you have. तो सेलिंग कॉन्सेप्ट का एक लाइन में मतलब है सेलिंग व्हाट यू हैव, जो हमारे पास है वही हमको बेचना है। तो इस कॉन्सेप्ट में प्रोडक्ट को हुक और क्रुक कैसे भी बेचना पड़ता है, ओके, बेचना होता है। तो यही सेलिंग का कॉन्सेप्ट है। कभी-कभी फेयर अनफेयर टैक्टिक्स भी यूज हो जाते हैं। तो कभी-कभी क्या होता है कि सेलिंग में अगर मतलब कोई सेलर किसी कस्टमर को ज़बरदस्ती या बहला फुसला के कोई प्रोडक्ट बेच देता है और बायर को बाद में वो प्रोडक्ट से सेटिस्फैक्शन नहीं मिलता है या वो ख़राब हो जाती है, उसको समझ में नहीं आता है कि मैंने क्यों खरीद लिया, तो फिर बायर जो है वो इमेज जो है ख़राब कर सकता है उस सेलर की, ठीक है। तो customer once wrongly convinced can spoil the image of the firm, ये याद रखना। तो सेलिंग कॉन्सेप्ट जो है ना ये शॉर्ट रन में ठीक है। कभी-कभी आपने देखा होगा ट्रेनों में कुछ हॉकर्स आते हैं, कुछ खिलौने वगैरह जो हैं या कुछ गैजेट्स हैं, पावर बैंक, नकली पावर बैंक, नकली पेन ड्राइव, ये आपको बेचने की कोशिश करते हैं बहला फुसला के। वो कहते हैं कि बाज़ार में यही पावर बैंक 2000 का मिलता है, हम आपको 500 में दे देंगे, लेकिन अंदर में वो बिल्कुल ख़राब होता है या कुछ एक दो दिन बाद या एक दो घंटे बाद ही ख़राब हो जाता है। तो ये भी एक सेलिंग कॉन्सेप्ट ही है कि मेरे पास जो भी है मुझे किसी तरह कस्टमर को बेच के निकल जाना है। तो एक बार मान लो आपने उससे बहलावे फिसलावे में खरीद लिया, अगली बार जब आप ऐसे सेलर को देखोगे तो कभी नहीं खरीदोगे। साथ ही आप अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स को ये भी कह दोगे कि ट्रेन में अगर कभी कोई सेलर पेन ड्राइव या पावर बैंक बेचने आया तो उसे कभी मत खरीदना, क्योंकि वो सारे प्रोडक्ट्स जाली होते हैं। तो सेलिंग जो है ये शॉर्ट रन में ठीक है, लेकिन लॉन्ग रन सक्सेस के लिए ये सेलिंग टेक्निक जो है वो नहीं चलता है, ठीक है। चौथा पॉइंट है मार्केटिंग का कॉन्सेप्ट। ये वही कॉन्सेप्ट है जो हम इतने दिन से डिस्कस कर रहे थे कि सबसे पहले मार्केट को आइडेंटिफाई करो, कस्टमर्स को आइडेंटिफाई करो जो टारगेट मार्केट में हैं, उसके बाद अंडरस्टैंड करो उनके नीड्स एंड वांट्स, ठीक है, कि कस्टमर को क्या चाहिए, फिर उस हिसाब से प्रोडक्ट्स की डेवलपमेंट करो, प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज की, ताकि कस्टमर की नीड्स एंड वांट्स को सेटिस्फाई किया जा सके।
उसके बाद सेटिस्फाई तो करना है कस्टमर की नीड्स एंड वांट्स को, लेकिन कैसे करना है? बेटर देन कंपटीटर्स। आप जो प्रोडक्ट या सर्विस मार्केट में लाएंगे वैसा प्रोडक्ट और सर्विस प्रोवाइड करने वाले पहले से कंपनीज वहां पर बैठी हुई है मार्केट में। ऐसा तो है नहीं कि आप पहला बिजनेस करने आ रहे हैं, पहले से भी कुछ कंपनीज होंगी जो वो प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज प्रोवाइड करा रही हैं। तो आपको कस्टमर को अट्रैक्ट करने के लिए क्या करना पड़ेगा? कंपटीटर से कुछ अच्छा करना पड़ेगा, ठीक है। और ये सारी चीज़ें प्रॉफिट में करना पड़ेगा। अगर आप लॉस करते हैं कस्टमर को सेटिस्फाई करने के लिए, मान लो सौ रुपये की प्रोडक्शन कॉस्ट आई, लेकिन कस्टमर को नब्बे में माल चाहिए, वो बार्गेन कर रहा है, तो आप कस्टमर को सेटिस्फाई करने के लिए नब्बे में ही माल बेच गए। तो इतना भावनाओं में नहीं बहना है, सब चीज़ें जो है प्रॉफिट में करना है, वरना बिजनेस जो है वो डूब जाएगा, ठीक है। तो यही मार्केटिंग का कॉन्सेप्ट है। अब मार्केटिंग के इस कॉन्सेप्ट में दो चीज़ों पे खासा ध्यान रखना पड़ता है, एक है कस्टमर और दूसरा है कंपटीटर। कस्टमर पे ध्यान क्यों रखना है? कस्टमर पे ध्यान इसलिए रखना है क्योंकि हमें हमेशा पता करते रहना पड़ेगा कि कस्टमर की नीड्स एंड वांट्स क्या हैं, क्योंकि समय के साथ कस्टमर की नीड्स एंड वांट्स भी चेंज होती रहती हैं, तो हमें भी हमेशा अपडेटेड रहना पड़ेगा। और कंपटीटर्स पे क्यों नज़र रखनी है? कंपटीटर्स पे इसलिए नज़र रखनी है क्योंकि वो जो कर रहे हैं उससे हमको बेहतर करना है, उनसे बेटर करना है। ओके, तो ये चीज़ है। अब देखो पांचवा पॉइंट भी है एक सोसाइटल कॉन्सेप्ट। अब मार्केटिंग का कॉन्सेप्ट जो हमने जितना भी पढ़ा, production concept, product concept, selling concept, चौथा मार्केटिंग का कॉन्सेप्ट, तो चारों कॉन्सेप्ट में अब तक मार्केटिंग वाला कॉन्सेप्ट ही सबसे बेटर कॉन्सेप्ट लगा। लेकिन कस्टमर सेटिस्फैक्शन पे इतना भी ज़्यादा फोकस नहीं करना है कि सोसाइटी या एनवायरनमेंट को हार्म पहुंचे। यही सोसाइटल कॉन्सेप्ट बोलता है। सोसाइटल कॉन्सेप्ट ये बोलता है कि although marketing concept is satisfying the need of the customer in the best possible manner, but then also it has attracted criticism from people who are concerned about society and environment. तो कभी-कभी क्या होता है कि कस्टमर सेटिस्फैक्शन के चलते कुछ बिजनेसेस इस हद तक भी चली जाती हैं कि सोसाइटी और एनवायरनमेंट को नुकसान हो रहा होता है, तो उस समय फिर बिजनेस को बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म का फेस करना पड़ता है। बहुत लोग उसकी आलोचना करने लगते हैं, बुरा भला कहते हैं कि ये बिजनेस जो है अपने कस्टमर्स को खुश करने के लिए किसी भी हद तक जा रहा है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, हमें सोसाइटी के और एनवायरनमेंट के दायरे में रहकर ही कस्टमर सेटिस्फैक्शन प्रोवाइड करना है। इसका एक एग्जांपल लेते हैं कि मान लो एक कोई कस्टमर है, उसको ड्रग्स चाहिए, ड्रग्स लेके ही वो सेटिस्फाई होगा, तो बिजनेसमैन के हिसाब से क्या आपको उसको फ्रीली ड्रग्स प्रोवाइड करना चाहिए? नहीं, क्योंकि ड्रग्स लेके हो सकता है कि उस कस्टमर को शॉर्ट टर्म सेटिस्फैक्शन मिले, पर ये चीज़ जो है ये सोसाइटी के लिए, एनवायरनमेंट के लिए और उस कस्टमर के लिए भी लॉन्ग रन में अच्छा नहीं है, ठीक है।
तो यहाँ पर ये सोसाइटल कॉन्सेप्ट इसीलिए लाया गया है। तो इसका मेन फोकस क्या है, कस्टमर को सेटिस्फाई तो करना है लेकिन एथिकल और इकोलॉजिकल बाउंड्रीज के बीच में रह के करना है, यानी कि अपने सोसाइटी में कुछ भी हानि पहुंचाए बिना, एनवायरनमेंट को डैमेज पहुंचाए बिना, और एथिकली यानी कि जो है आपका कोई धोखाधड़ी नहीं करना है, किसी को चीट नहीं करना है, एथिकली कस्टमर सेटिस्फैक्शन प्रोवाइड करना है। तो ये है सोसाइटल कॉन्सेप्ट। ओके, तो यहाँ पर एक चार्ट बना हुआ है, देखो जो MARKETING MANAGEMENT PHILOSOPHIES हमने डिस्कस की हैं पांचों, ये प्रोडक्शन, प्रोडक्ट, सेलिंग, मार्केटिंग और सोसाइटल कॉन्सेप्ट, उसका एक चार्ट है डिफरेंस का, ये आप पॉज करके पढ़ लेना एक बार। ओके, अब अगला पॉइंट जो है वो है FUNCTIONS OF MARKETING। देखो मार्केटिंग को करने टाइम कोई भी मार्केटर जो होता है वो कुछ फंक्शंस परफॉर्म करता है। वो फंक्शंस क्या हैं वो हम अभी देखेंगे। ओके, सबसे पहला है gathering and analysing market information, यानी कि मार्केट रिसर्च। तो कोई भी प्रोडक्ट को जब आप बनाते हैं तो बनाने से पहले मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि हमको कुछ मार्केट रिसर्च करनी पड़ती है। इस मार्केट रिसर्च से हमको क्या पता चलता है, needs of the customers, wants of the customers. ठीक है, तो यहाँ पर आपको नीड्स को देखना है कस्टमर्स की, और साथ ही साथ मार्केट रिसर्च में सिर्फ कस्टमर्स को ही नहीं देखना, ये भी देखना है कि आपके कंपटीटर्स जो हैं वो किस टाइप का प्रोडक्ट या सर्विस जो है कस्टमर्स को प्रोवाइड कर रहे हैं ताकि उनके वांट्स जो है वो सेटिस्फाई हो सके। तो हम कैसे प्रोडक्ट्स बनाएं ताकि हमारे कस्टमर्स जो है, टारगेट कस्टमर्स, उनकी नीड्स और वांट सेटिस्फाई हो, और कैसे सेटिस्फाई हो, कॉम्पिटिटर के प्रोडक्ट से बेटर सेटिस्फाई हो, ये चीज़ हमको ध्यान में रखनी है। इस मार्केट एनालिसिस को हम स्वॉट एनालिसिस भी कह सकते हैं। स्वॉट एनालिसिस मतलब स्ट्रेंथ, वीकनेस, अपॉर्चुनिटी, थ्रेट। तो यहाँ पर हम क्या देखते हैं कि हमारी स्ट्रेंथ्स क्या हैं और इन स्ट्रेंथ्स को यूज़ करके हमको मार्केट में जो भी अपॉर्चुनिटीज़ हैं उनको इनकैश करना है, यानी कि अपॉर्चुनिटीज़ को पकड़ना है। कैसे स्ट्रेंथ्स और वीकनेसेस और थ्रेट्स के लिए क्या करना है। थ्रेट्स जैसे कि हमारे कंपटीटर्स हो गए, ठीक है। वीकनेसेस क्या हो गया, हमारे अंदर कुछ कमियां हो सकती हैं, हमारे पास बहुत ज़्यादा कैपिटल नहीं होगा हो सकता है, हमारे पास बहुत अच्छी प्रोडक्शन कैपेसिटी नहीं हो सकती है। तो ये सारी चीज़ों को कैसे ओवरकम करना है उसके लिए हम कुछ प्लान्स बनाएंगे ताकि हमारे वीकनेसेस और थ्रेट्स जो हैं वो हमारे सक्सेस के बीच में बाधा ना बने। ठीक है, तो ये हो गया मार्केट रिसर्च। इसके बाद सेकंड पॉइंट जो है वो है मार्केट प्लानिंग। मार्केटिंग रिसर्च करने के बाद किसी भी मार्केटर को नेसेसरी स्टेप्स प्लान करने पड़ते हैं कि अब रिसर्च तो हो गई, अब हमको क्या करना है। ठीक है, ये प्लान जो बनते हैं वो किस लिए बनते हैं, प्रोडक्शन को इंक्रीज करना पड़ सकता है उसके लिए प्लान बन सकता है, सेल को इंक्रीज कैसे करेंगे उसके लिए प्लान बन सकता है, कैसे सेल्स प्रमोशन टूल्स यूज़ करेंगे, कैसे एडवर्टीजमेंट वगैरह करेंगे, इन सब चीज़ों की प्लानिंग होती है। मार्केट को स्टडी करने के बाद उसी चीज़ को मार्केट प्लानिंग कहते हैं।
थर्ड पॉइंट है प्रोडक्ट डिजाइनिंग एंड डेवलपमेंट। अब मार्केट रिसर्च हो गई, प्लानिंग हो गई, अब इसके बाद हमको करना पड़ेगा प्रोडक्ट को डिज़ाइन और डेवलप। तो कस्टमर्स की नीड्स एंड वांट्स को तो हमने पता लगा लिया, अब उस नीड एंड वांट को सेटिस्फाई करने के लिए हमको प्रोडक्ट और सर्विसेज को डिज़ाइन करना पड़ेगा। डिज़ाइन करने के बाद उनकी डेवलपमेंट करनी पड़ेगी। तो every marketer offers a product और service to the customer, but what product और service has to be offered must planned. क्या प्रोडक्ट सर्विस हमको कस्टमर को देना है उसकी प्लानिंग प्रॉपर करनी पड़ती है। प्लानिंग पार्ट में क्या क्या आता है? प्लानिंग पार्ट में डिसीशंस लिए जाते हैं कि प्रोडक्ट की क्वालिटी कैसी होगी, ठीक है, उसका शेप या डिज़ाइन कैसा होगा, पैकेजिंग उसकी कैसी होगी, कितने सारे मॉडल्स उसके हम बनाएंगे, ठीक है, कैसे हम अपने प्रोडक्ट को अपने कंपटीटर के प्रोडक्ट से बेटर बना सकते हैं, एसेट्रा एसेट्रा। ये सारी चीज़ें जो है उसको ध्यान में रखना पड़ता है। इसी को बोलते हैं प्रोडक्ट डिज़ाइनिंग एंड डेवलपमेंट। चौथा पॉइंट है स्टैंडर्डाइजेशन एंड ग्रेडिंग। अब देखो तुम्हारे प्रोडक्ट को स्टैंडर्डाइज्ड होना बहुत ज़रूरी है। मान लो आपने कभी मोबाइल फ़ोन देखा होगा, मोबाइल फ़ोन एक हाईली स्टैंडर्डाइज्ड प्रोडक्ट होता है। आप एक मोबाइल फ़ोन के 100 पीसेस ले लो एकदम बिल्कुल नए बक्से के, और आप सारे बक्सों को देखो बिल्कुल हूबहू सेम टू सेम होंगे, ठीक है, कहीं भी किसी भी बॉक्स में कुछ छपा हुआ इधर का उधर नहीं होगा, जो जैसा है दूसरा प्रोडक्ट भी बिल्कुल वैसा ही होगा। तो वैसी ही चीज़ आपको भी अचीव करनी है। स्टैंडर्डाइजेशन मतलब अगर आप कोई प्रोडक्ट बना रहे हो तो उसके जितने भी यूनिट्स आप बनाओ सब में क्वालिटी स्टैंडर्ड बिल्कुल सेम टू सेम मेंटेन होना चाहिए। ऐसा नहीं कि एक पीस आपने बहुत हाई क्वालिटी का बना दिया, दूसरे पीस में आपने चीप प्लास्टिक यूज़ करके थोड़ा सा कम क्वालिटी का बना दिया, ऐसा नहीं होना चाहिए। स्टैंडर्डाइजेशन मतलब बिल्कुल same to same quality standard maintain करना है हर पीस में, ओके। इससे क्या होगा, पब्लिक को क्वालिटी एश्योरेंस मिलेगा और वो क्या करेंगे, बार-बार आपका प्रोडक्ट खरीदने के लिए राज़ी होंगे और दूसरे लोगों को भी रेकमेंड करेंगे कि इस कंपनी का प्रोडक्ट मैंने खरीदा है, तुम भी खरीद सकते हो, काफ़ी अच्छा है, ठीक है। तो कस्टमर को एक एश्योरेंस मिल जाएगी कि प्रोडक्ट जो है वो अच्छी क्वालिटी का है, ठीक है। अब ग्रेडिंग का मतलब क्या है? ग्रेडिंग का मतलब प्रोडक्ट को क्लासीफाई करना on some basis. The basis of classification can be size, quality etcetera. अब देखो, मान लो कि हमको एक हार्ड डिस्क खरीदना है, ठीक है, एक्सटर्नल हार्ड डिस्क बैकअप के लिए। अब हार्ड डिस्क टू टी बी का आता है, वन टी बी का आता है, अलग-अलग कैपेसिटीज़ में आता है। तो जब भी हम हार्ड डिस्क बनाएंगे, मैन्युफैक्चर करेंगे, तो उस प्रोडक्ट के ऊपर उसकी कैपेसिटी जो है वो हमको अच्छे तरीके से प्रिंट करनी होगी, उसके पैकेजिंग में लिखना पड़ेगा कि ये कितनी कैपेसिटी का है। तो ये सारी चीज़ें जो होती हैं उनके क्वालिटी या उनके फीचर्स के हिसाब से अलग-अलग प्रोडक्ट को क्लासीफाई किया जाता है, ठीक है।
अब ग्रेडिंग के थ्रू देखो मार्केटर जो है वो हाई क्वालिटी प्रोडक्ट के लिए हायर प्राइस ले सकता है। एक जगह पर और ग्रेडिंग बहुत यूज होती है, वो है एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स में। देखो एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स में स्टैंडर्डाइजेशन कर पाना मुश्किल होता है, क्योंकि जो खेती होती है ना वो हमेशा एक तरह की नहीं होती, जो फसल होती है वो हमेशा एक तरह की नहीं होती है। तो इसमें क्या होता है कि मान लो हम वीट बेच रहे हैं, आप कभी किसी दुकान में अगर गेहूं या आप अगर चावल खरीदने जाओ तो आप देखना कि वहाँ पर वैरायटीज़ ऑफ राइस मिलती है। कोई पचास रुपए किलो की है, कोई चालीस रुपए किलो की है, अलग अलग क्वालिटी के राइस मिलते हैं वहाँ पर। तो राइस जो है वो एक स्टैंडर्डाइज चीज़ नहीं है, मतलब जहाँ भी मिलेगा आपको राइस वो एक ही क्वालिटी का मिलेगा ऐसा नहीं होता है। हर राइस अलग अलग तरह के होते हैं, उनकी अलग अलग ग्रेडिंग होती है, कोई अच्छा क्वालिटी का, कोई ख़राब क्वालिटी का, तो उस हिसाब से उस प्रोडक्ट की ग्रेडिंग की जाती है और प्राइसिंग की जाती है, ठीक है। अब पांचवा पॉइंट है पैकेजिंग एंड लेबलिंग। अब देखो प्रोडक्ट आप चाहे कितना भी अच्छा बना लो, अगर उसकी पैकेजिंग जो है वो आप सही नहीं करोगे, अट्रैक्टिव नहीं करोगे, तो कभी भी कस्टमर आपके प्रोडक्ट को खरीदेगा नहीं। एक गंदा सा दिखने वाला डब्बा, उसके अंदर आप अगर हीरे भी बेचो ना तो वो हीरे कोई खरीदना नहीं चाहेगा। इसलिए पैकेजिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कस्टमर जो पहली बार प्रोडक्ट को देखता है किसी दुकान में या किसी शोरूम में या ऑनलाइन उसके पिक्चर्स ही देखता है, तो पैकेजिंग को नोटिस करता है, पैकेजिंग ही उसको अट्रैक्ट करती है कि एक बार मैं देखूँ उस वो प्रोडक्ट कैसा है, ठीक है। तो प्रोडक्ट जो है वो हमेशा कस्टमर को सप्लाई होता है एक पैक्ड फॉर्म में। पैकेजिंग का एक कारण ये भी है कि वो प्रोडक्ट को सेफ रखता है। किसी भी प्रोडक्ट को यूज़ करने से पहले सेफ रखना बहुत ज़रूरी है, उसके लिए उसकी पैकेजिंग की जाती है। लेकिन उसके साथ साथ पैकेजिंग के साथ साथ वो एक अट्रैक्टिव पैकेज बनाने का ये भी मतलब होता है कि कस्टमर को वो पैकेट अट्रैक्ट कर सके और कस्ट-, पैकेज जो है वो कस्टमर खरीद ले, ठीक है। तो पैकेजिंग का मतलब है designing of packet, wrapper, carton etcetera which are used to pack the product. Packaging plays an important role in selling as attractive packing induces the customers to buy the product. That is why packing is called silent salesman. देखो पैकिंग जो है उसको साइलेंट सेल्समैन भी कहा गया है, क्वेश्चन आ सकता है कभी एग्जाम में। तो साइलेंट सेल्समैन क्यों कहा गया है? जैसे सेल्समैन अपने प्रोडक्ट की बड़ाई करके किसी कस्टमर को उस प्रोडक्ट को खरीदने पे मजबूर करता है, वैसे कभी-कभी किसी प्रोडक्ट का पैकेज इतना सुंदर रहता है कि वो कस्टमर को लुभाता है कि आओ इस पैकेज को हाथ में लो, खोल के देखो क्या यह प्रोडक्ट लेने लायक है कि नहीं। इसलिए पैकेजिंग को साइलेंट सेल्समैन भी कहा गया है। अब लेबलिंग क्या होती है? अब देखना आपके प्रोडक्ट में जो पैकेज होता है वो पैकेज में सिर्फ रंग बिरंगे कलर्स नहीं होते, उसके साथ उसमें कुछ चीज़ें लिखी जाती हैं, तो लेबलिंग उसी को बोलते हैं। लेबलिंग क्या है? इंफॉर्मेटिव पार्ट ऑफ पैकेजिंग, ठीक है। लेबलिंग के थ्रू पैकेट के ऊपर कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन जो है वो कस्टमर को दिए जाते हैं, जैसे कि कौन सी ब्रांड का प्रोडक्ट है, इसके फीचर्स क्या हैं, इसकी प्राइस क्या है, एक्सपायरी डेट क्या है, कैसे इसको यूज़ करना है, कंपनी का नाम, पता वगैरह, ठीक है। ये सारी चीज़ें अट्रैक्टिव लेवल के साथ आपको प्रोवाइड कराई जाती हैं। छठा पॉइंट है ब्रांडिंग। ब्रांडिंग क्या है? ब्रांडिंग मतलब किसी भी प्रोडक्ट को एक स्पेशल नेम देना। जैसे आईफोन, आईफोन आपको पता है एप्पल कंपनी का नाम है, लेकिन प्रोडक्ट का नाम रख दिया आईफोन क्योंकि आईफोन एक ब्रांड है। अब इसके अलावा भी एक्स्ट्रा ब्रांडिंग में जैसे आईफोन 11 हो गया, ये प्रोडक्ट का नाम हो गया, उसका ब्रांड हो गया, ठीक है। तो यही ब्रांडिंग होता है। कंपनीज जो हैं वो प्रोडक्ट को कंपनी के नेम से भी कभी-कभी बेचने का डिसाइड कर सकती हैं, उसके लिए अलग ब्रांडिंग नहीं करती हैं। जैसे एग्जांपल सोनी, बीपीएल, एलजी, ये सारी कंपनीज जो हैं अपने प्रोडक्ट्स पे भी अपने कंपनी के नाम का ही ठप्पा लगा देती हैं, ठीक है। सोनी जो है वो अपने कंपनी के नाम का ठप्पा ही टीवी के ऊपर भी लगा देती है। लेकिन दूसरी ब्रांड्स जैसे मान लो हिंदुस्तान यूनिलीवर जो एक ब्रांड है वो अपने प्रोडक्ट्स बेचती है जैसे एरियल, टाइड एसेट्रा, तो उसके पैकेट में प्रोडक्ट का एक अलग से ब्रांड नेम उन्होंने डेवलप करके रखा है, ठीक है। तो यहाँ पर अंतर समझना, कभी-कभी कंपनीज अपना नाम ही ब्रांड नेम बना देती है और कभी-कभी कंपनीज जो है वो अपने नाम को सेपरेट रखती हैं और प्रोडक्ट के लिए एक अलग ब्रांड नेम बनाती है। ओके, ब्रांड नेम को बहुत ही केयरफुली सेलेक्ट करना चाहिए क्योंकि कस्टमर की लॉयल्टी जो है वो ब्रांड नेम पे डिपेंड करती है। तो कोई भी ऐरा गैरा नाम आपको नहीं रखना है, काफ़ी सोच समझ कर एक अट्रैक्टिव सा याद रखने जैसा नाम ही ब्रांडिंग के लिए रखना चाहिए। ओके, इसके बाद है कस्टमर सपोर्ट सर्विसेज। अब देखो प्रेजेंट डे बिजनेस एनवायरनमेंट में कस्टमर ही किंग होता है, ठीक है। तो कस्टमर का सेटिस्फैक्शन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो कस्टमर को अगर आप सेल के बाद सपोर्ट सर्विसेज नहीं दोगे तो कस्टमर सेटिस्फैक्शन नहीं आएगी। तो इसीलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मैनेजमेंट के लिए कि सेल करने के बाद ही कस्टमर को भूल ना जाएं। सेल के बाद भी अगर कस्टमर को कभी कोई कंप्लेन होती है या कोई दिक्कत आती है तो फिर कस्टमर की सेवा करें, तभी वो कस्टमर आपका परमानेंट कस्टमर बन पाएगा, ठीक है। ये हो गया कस्टमर सपोर्ट सर्विस। इसके बाद प्राइसिंग। प्राइसिंग आपको पता है बहुत ही इम्पॉर्टेंट एक फंक्शन है मार्केटिंग का। पहले के दिनों में क्या होता था ना, पहले के दिनों में प्राइसिंग जो होती थी वो होता था कि प्रोडक्शन में जो कॉस्ट आया, प्रोडक्शन कॉस्ट के ऊपर हम एक प्रॉफिट का मार्जिन जोड़ देते थे और उस पर जो आता था वही सेलिंग प्राइस बनता था। तो अभी भी काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स के लिए सेलिंग प्राइस जो है इसी हिसाब से तैयार होता है कि प्रोडक्शन के कॉस्ट में कुछ प्रॉफिट ऐड कर देंगे तो सेलिंग प्राइस। लेकिन आजकल के ज़माने में ज़्यादातर सेलिंग प्राइस वैसे नहीं होता है तय। प्रोडक्शन कॉस्ट प्लस प्रॉफिट तो एक तरह है ही, अगर प्रोडक्शन कॉस्ट और प्रॉफिट हमारा कवर नहीं हो पा रहा है सेलिंग प्राइस से तब तो हम उस प्रोडक्ट को बेचेंगे ही नहीं। लेकिन सिर्फ प्रोडक्शन कॉस्ट और प्रॉफिट ही नहीं, हमको अपना ब्रांड के इमेज का भी बहुत समय लोग जो है वो उसकी प्राइस ले लेते हैं। मान लो कि मैंने जो एक दिन पहले दिन शू का एग्जाम्पल लिया था फर्स्ट लेक्चर में कि दो शूज़ हैं, शू अच्छी नहीं बन रही है, आ, ये एक पूमा की शू है और ये एक local company X Y Z की शू है। ओके, तो पूमा की शू का दाम जो है वो है 1599, लोकल कंपनी का शू जो है वो दाम है 599। अब आप अगर कभी देखोगे ना तो दोनों कंपनीज का जो क्वालिटी होता है उस क्वालिटी में बहुत ज़्यादा हेल एंड हेवन डिफरेंस नहीं होता है कि एक, एक बिल्कुल ही बेकार है और एक एक बहुत ही ज़्यादा चमकता हुआ है, ऐसा नहीं होता। दोनों की क्वालिटीज़ में थोड़ा ही फ़र्क होता है, ठीक है। पूमा थोड़ा सा बेटर क्वालिटी होता है और ये एक्स वाई जेड हो सकता है कि उससे थोड़ा सा, या कभी-कभी आप देखोगे कि कोई लोकल ब्रांड जो है वो एक ब्रांडेड, अ, कंपनी के जैसा ही एक, मतलब उसी के जैसी क्वालिटी का ही कोई सामान बना रहा है लेकिन प्राइस बहुत कम है। तो अगर प्रोडक्शन कॉस्ट प्लस प्रॉफिट यही दोनों पे प्राइसिंग होती तो दोनों का प्राइस मोर और लेस सेम होता, क्योंकि मटेरियल्स तो मोर और लेस सेम तरीके के यूज़ होते हैं, ठीक है। तो फिर इस प्रोडक्ट का प्राइस इतना ज़्यादा क्यों? इस प्रोडक्ट का प्राइस इसीलिए ज़्यादा है क्योंकि इसको खरीदने से इसमें जो ब्रांड वैल्यू अटैच्ड है उसे कस्टमर को एक्स्ट्रा सेटिस्फैक्शन मिलेगी, उसको कस्टमर को एक शो ऑफ की यूटिलिटी भी मिलती है कि वो लोगों को बता सकता है देख मैंने पूमा के जूते पहने हैं, ये वो हैं। तो ये सारी चीज़ों के लिए पूमा ने प्राइसिंग थोड़ी सी हाई रखी है, फिर भी लोग इसको खरीदते हैं क्योंकि हर कोई पूमा का शू अफोर्ड नहीं कर पाता, और जो अफोर्ड कर पाता है उसके सोसाइटी में एक अलग स्टेटस जैसी, लोग ऐसा सोचते हैं कि उसको एक अलग स्टेटस, या जो पहनता है उसको ऐसा लगता है कि मुझे एक अलग सा स्टेटस मिल गया। तो उस हिसाब से ये चीज़, ये साइकोलॉजिकल फैक्टर भी प्राइसिंग में काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। अगर यही पूमा कल अपने जूते 499 में बेचने लगे, जो कि लोकल ब्रांड से भी सस्ता मिलने लगा, तो फिर इस ब्रांड की कोई वैल्यू ही नहीं रह जाएगी, इसको कोई इज्जत ही नहीं देगा मार्केट में, ये भी कोई ऐरा गैरा ब्रांड हो जाएगा, ठीक है। तो अपने ब्रांड की रेप्यूटेशन को, अपने ब्रांड की जो एक, अम, ऑरा है उसको मेंटेन करने के लिए ये लोग हाई प्राइसिंग करते हैं। तो यहाँ पर यही प्राइसिंग की स्ट्रेटजी बहुत इंपॉर्टेंट है कि क्या आप लो कॉस्ट गुड्स मैन्युफैक्चर करके सभी को मास प्रोडक्शन करके प्रोवाइड कराना चाहते हैं, कि क्या आप एक एलिट कैटेगरी का प्रोडक्ट बनाना चाहते हैं। जैसे पूमा का जूता के साथ मैं आईफोन का भी एग्जांपल लेना चाहता हूँ, प्राइसिंग काफ़ी हाई रहती है, इसीलिए जानबूझ करके हाई रखी जाती है ताकि हर कोई इसे ना खरीद सके और जिसके पास ये हो उसको एक प्राइड मिले उससे कि मेरे पास आईफोन है, ठीक है। ब्रांड वैल्यू के काफ़ी ज़्यादा पैसे ले लिए जाते हैं। वैसे प्रोडक्शन कॉस्ट जो है एक, एक लाख के आईफोन का प्रोडक्शन कॉस्ट हार्डली 15 से बीस हज़ार रुपये आता होगा, ठीक है। ये एप्पल ने खुद ही डिस्क्लोज किया था एक बार। तो प्राइसिंग जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक बार देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है यहाँ पर। Price means the money which a customer has to pay to buy a product, ये आपको पता है। It is the most crucial element of marketing as customer is highly price sensitive. Pricing जो है वो बहुत ही ज़्यादा क्रूशियल एलिमेंट है मार्केटिंग में, क्योंकि कस्टमर बहुत ज़्यादा प्राइस सेंसिटिव है। अगर ये एक्स वाई जेड ब्रांड देखे कि अरे यार मार्केट में जो पूमा का जूता है, मैंने भी तो सेम टू सेम क्वालिटी का जूता सेम टू सेम डिज़ाइन का निकाल दिया है, तो उसका अगर 1599 प्राइस है तो मुझे भी 1599 प्राइस रखना चाहिए। अगर ये एक्स वाई जेड कंपनी ऐसा सोचे तो क्या कभी कस्टमर इसका प्रोडक्ट खरीदेगा? कभी नहीं खरीदेगा, क्योंकि कस्टमर हाईली प्राइस सेंसिटिव है। वो ये सोचेगा कि इस प्राइस में तो मैं पूमा के जूते ही ना खरीद लूँ, तो क्योंकि इस प्रोडक्ट का उसको लगता है कि क्वालिटी सुपीरियर है, प्रोडक्ट सुपीरियर है, इसकी एक सोशल स्टेटस भी है पूमा कंपनी की, तो वो कभी भी एक्स वाई जेड, तो एक्स वाई जेड कंपनी को अपनी प्राइसिंग बहुत ही सोच समझ कर करनी पड़ेगी, ठीक है। इसके बाद नौवां पॉइंट है प्रमोशन एंड सेलिंग। एक बार आपने प्रोडक्ट की प्राइसिंग कर ली तो उसके बाद अब आपको प्रोडक्ट को प्रमोट करना है और सेल करना है। तो प्रमोशन जनरली एडवर्टाइजिंग से होती है, ठीक है। एडवर्टाइजिंग के थ्रू क्या होता है कि हम कस्टमर्स को, जो हमारे टारगेट कस्टमर्स हैं उनको बताते हैं कि हम ऐसा एक प्रोडक्ट मार्केट में लेके आए हैं, इसके ये फीचर्स हैं, इसका ये प्राइस है, ताकि कस्टमर को पता चले कि ऐसा एक प्रोडक्ट मार्केट में अवेलेबल है और उससे हमारी बिक्री जो है वो स्टार्ट होने लगती है, ठीक है। अब दसवां पॉइंट है फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन। देखो हमने प्रोडक्ट को एडवर्टाइज कर दिया, सेल्स प्रमोशन कर दी, उससे ही काम खत्म नहीं होता, हमारे प्रोडक्ट को कस्टमर तक पहुंचाना भी बहुत ज़रूरी है। जनरली आपको ये बात पता होगी, क्लास 11 में भी आपने ट्रांसपोर्टेशन का टॉपिक जब पढ़ा होगा तो आपको पता होगा कि जहाँ पर गुड्स मैन्युफैक्चर होते हैं वो होता है फैक्ट्री, और जहाँ पर कस्टमर्स होते हैं वो दोनों जगह, कस्टमर्स कहाँ होते हैं मार्केट में, तो दोनों जगह सेम नहीं होती, इसमें काफ़ी डिस्टेंस होता है। तो फैक्ट्री से कस्टमर तक माल को पहुंचाने के लिए आपको फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन करनी ज़रूरी है। फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन के बीच में काफ़ी सारे लोग आते हैं, काफ़ी सारे ऑर्गेनाइजेशंस आती हैं, जैसे कि होलसेलर, रिटेलर, फिर स्टोरेज वेयर हाउसेज वगैरह भी बनानी पड़ती हैं गोडाउन्स में जहाँ पर मटेरियल स्टोर रहता है, ताकि कभी भी मटेरियल की शॉर्टेज ना हो जाए मार्केट में, डिमांड के हिसाब से सप्लाई हमेशा बनी रहे। ओके, तो फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन में हमको यही तय करना है कि किस चैनल से गुड्स जो है डिस्ट्रीब्यूट होंगे, कैसे डिस्ट्रीब्यूट होंगे, कहाँ कहाँ पर वेयर हाउसेज बनाना ज़रूरी है, उसमें कितना स्टॉक मेंटेन करना पड़ेगा, ये सारी चीज़ें, ठीक है। इलेवेंथ पॉइंट ट्रांसपोर्टेशन, ये भी फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन से रिलेटेड ही है। तो क्योंकि गुड्स जहाँ पर प्रोड्यूस होते हैं वहीं पर कंज्यूम नहीं होते, एक प्लेस गैप होता है बिटवीन प्रोडक्शन एंड कंजम्पशन, तो इस प्लेस गैप को फिल करने के लिए हमको ट्रांसपोर्ट का यूज़ करना पड़ता है, ताकि हमारे प्रोडक्ट को देश के ही नहीं बल्कि दुनिया के अलग-अलग कोनों तक पहुंचा दिया जा सके, ठीक है। अच्छा, एक और बात, ट्रांसपोर्टेशन जो है वो सिर्फ फिनिश्ड प्रोडक्ट को ट्रांसपोर्ट करने के लिए नहीं, ये जो प्रोडक्ट हम बनाते हैं उसके लिए हमको जो रॉ मटेरियल्स वगैरह जो इनपुट्स चाहिए होती हैं वो भी हमको ट्रांसपोर्टेशन के थ्रू ही अपनी फैक्ट्री में लाना पड़ता है, ठीक है।
बारहवां पॉइंट है स्टोरेज एंड वेयर हाउसिंग। तो स्टोरेज एंड वेयर हाउसिंग क्या है ये आपको पता है। गुड्स को प्रोड्यूस कर लेने के बाद इमीडिएटली वो बिक नहीं जाते, उनको सेफ रखना पड़ता है, उनको अलग अलग गोडाउन्स में रखा जाता है ताकि जब जैसा ज़रूरत हो वैसे गुड्स को सप्लाई किया जा सके कस्टमर्स की नीड्स के हिसाब से। और गोडाउन में रखने से गुड्स जो है वो डैमेज से भी, धूप बारिश इन सब चीज़ों से बची रहती है। तो उनको प्रोटेक्ट करने के लिए और उनको जब ज़रूरत हो तब कस्टमर को प्रोवाइड करने के लिए स्टोर करके रखा जाता है। ठीक है, तो आज जो है मार्केटिंग के ये बारह फंक्शंस हमने डिस्कस कर लिए। अगले लेक्चर में हम मार्केटिंग मिक्स का टॉपिक जो है वो डिस्कस करेंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।